मैं Rajender Gandhi अपने YouTube channel में आपका स्वागत करता हूँ। आज की वीडियो में हम आपकी पाठ्यपुस्तक Shemushi भाग दो के सातवें पाठ के अभ्यास पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, एक पदेन उत्तरम लिखत, एक पद में उत्तर लिखो। पहला, वन राजा कई दुर्वस्थाम प्राप्त है। वनराज यानी शेर किनके द्वारा बुरी अवस्था को प्राप्त हुआ? उत्तर, तुच्छ जीवई, तुच्छ जीवों के द्वारा। कह वातावरणम कर्कश ध्वनिना आकुली करोति। कौन वातावरण को अपनी कड़वी आवाज़ से व्याकुल करता है? काकः कौवा। काक चेष्ट है विद्यार्थी कीदृश छात्र मन्यते। कौवे के समान कोशिश करने वाला विद्यार्थी कैसा छात्र माना जाता है? आदर्श है, आदर्श। कह आत्मानं बलशाली विशालकाय पराक्रमी च कथयति। कौन अपने आप को बलशाली, बड़े शरीर वाला और बहादुर कहता है? गजह हाथी। बकह कीदृशान मीनान क्रूरतया भक्षति। बगुला कैसी मछलियों को निर्दयता से खाता है? उत्तर, वराकान अर्थात बेचारी। अगला है, अधोलिखित प्रश्नानाम उत्तराणि पूर्ण वाक्येन लिखत। नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर पूर्ण वाक्यों में लिखो। पहला प्रश्न है, निसंशयम कह कृतांतः मन्यते। निश्चित रूप से कौन यमराज माना जाता है? उत्तर, यह परई पीड्यमानान वित्रस्तान जंतून पार्थिव रूपेण न रक्षति, स निसंशयम कृतांतः मन्यते। जो दूसरों के द्वारा पीड़ित और डरे हुए जंतुओं की शारीरिक रूप से रक्षा नहीं करता, वह निश्चय ही यमराज माना जाता है। अगला, बकः वन्य जंतूनाम रक्षोपायान कथम चिंतयितुम कथयति। बगुला वन्य जंतुओं की रक्षा के उपायों के बारे में कैसे सोचने के लिए कहता है? उत्तर, बकः शीतल जले बहुकाल पर्यंतम अविचलः ध्यानमग्नः स्थित प्रज्ञ इव स्थित्वा वन्य जंतूनां रक्षोपायान चिंतयितुम कथयति। बगुला ठंडे पानी में बहुत समय तक बिना हिले डुले ध्यानमग्न होकर स्थिर बुद्धि वाले व्यक्ति की तरह बैठकर वन्य जंतुओं की रक्षा के उपायों के बारे में सोचने के लिए कहता है। अगला है, अंते प्रकृति माता प्रविश्य सर्वप्रथमं किम वदति। अंत में प्रकृति माता प्रवेश करके सबसे पहले क्या कहती है? उत्तर, अंते प्रकृति माता प्रविश्य सर्वप्रथमं वदति यत्। अंत में प्रकृति माता प्रवेश करके सबसे पहले कहती है कि भो भो प्राणिनः, अरे प्राणियों, यूयम सर्वे एव मे संतति, तुम सब मेरी ही संतानें हो। कथम मिथः कलहम कुर्वन्ति, इस प्रकार झगड़ा क्यों करते हो?
वस्तुतः सर्वे वन्यजीविनः अन्योन्य आश्रिता। वास्तव में सभी वन्य जीव एक दूसरे पर आश्रित हैं। अगला है, यदि राजा सम्यक न भवति तदा प्रजा कथम विप्लवेत। जब राजा ठीक नहीं होता तब प्रजा किस प्रकार नष्ट हो जाती है? उत्तर, यदि राजा सम्यक न भवति, यदि राजा ठीक नहीं होता, तदा प्रजा जलधौ अकर्णधारा नौरिव विप्लवेत। तब प्रजा समुद्र में बिना नाविक के नाव की तरह डूब जाती है। अगला है, मयूर कथम नृत्य मुद्रायाम स्थित भवति। मोर किस प्रकार नृत्य मुद्रा में स्थित होता है? उत्तर, मयूर पिच्छान उद्घाट्य नृत्य मुद्रायाम स्थित भवति। मोर अपने पंखों को खोलकर नृत्य मुद्रा में स्थित होता है। अन्ते सर्वे मिलित्वा कस्य राज्याभिषेकाय तत्परा भवन्ति। अंत में सभी मिलकर किसके राज्याभिषेक के लिए तैयार होते हैं? उत्तर, अन्ते सर्वे मिलित्वा उल्लुकस्य राज्याभिषेकाय तत्परा भवन्ति। अंत में सभी मिलकर उल्लू के राज्याभिषेक के लिए तैयार होते हैं। अस्मिन् नाटके कति पात्राणि सन्ति? इस नाटक में कितने पात्र हैं? उत्तर, अस्मिन् नाटके एकादश पात्राणि सन्ति। इस नाटक में ग्यारह पात्र हैं। अगला है, रेखांकित पदम आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। रेखांकित पदों को लेकर प्रश्न निर्माण करो। पहला है, सिंह वानराभ्याम स्वरक्षायाम असमर्थ आसीत। शेर बंदरों से अपनी रक्षा करने में असमर्थ था। तो प्रश्न बनेगा, सिंह वानराभ्याम कस्याम असमर्थ आसीत। शेर बंदरों से अपनी क्या करने में असमर्थ था? स्वरक्षायाम के स्थान पर आ जाएगा कस्याम और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करना है। अगला है, गजः वन्य पशून तुदंतम शुंडेन पोथयित्वा मारयति। हाथी वन्य पशुओं को पीड़ित करने वाले को सूंड के द्वारा कुचलकर मारता है। प्रश्न बनेगा, गजः वन्य पशून तुदंतम केन पोथयित्वा मारयति। हाथी वन्य पशुओं को पीड़ित करने वाले को किसके द्वारा कुचलकर मार देता है? अगला है, वानरः आत्मानं वनराज पदाय योग्य मन्यते। बंदर अपने आप को वनराज के पद के लिए योग्य मानता है। प्रश्न बनेगा, वानरः आत्मानं कस्मै योग्य मन्यते। बंदर अपने आप को किसके लिए योग्य मानता है? अगला, मयूरस्य नृत्यम प्रकृति आराधना। मोर का नाच प्रकृति की आराधना है। प्रश्न बनेगा, मयूरस्य नृत्यम कस्याः आराधना। मोर का नाच किसकी आराधना है? अगला, सर्वे प्रकृति मात्रम प्रणमन्ति। सभी प्रकृति माता को प्रणाम करते हैं। प्रश्न बनेगा, सर्वे काम प्रणमन्ति। सभी किसको प्रणाम करते हैं?
अगला है शुद्ध कथना नाम समक्षम आम, अशुद्ध कथना नाम च समक्षम न इति लिखत। जो कथन सही है उनके आगे आम अर्थात हाँ लिखना है और जो गलत है उनके आगे न अर्थात नहीं लिखना है। पहला, सिंह आत्मानं तुदंतम वानरम मारयति। शेर अपने आप को पीड़ित करने वाले बंदर को मारता है। न, नहीं। का का इति बकस्य ध्वनि भवति। का का यह बगुले की आवाज़ होती है। न, नहीं। काक पिक्यो वर्ण कृष्ण भवति। कौवे और कोयल का रंग काला होता है। आम, हाँ। गजय लघुकाय निर्बल च भवति। हाथी छोटे शरीर वाला और कमज़ोर होता है। न, नहीं। मयूर बकस्य कारणात् पक्षीकुलम अवमानितम मन्यते। मोर बगुले के कारण पक्षियों के कुल को अपमानित मानता है। आम, हाँ। अन्योन्य सहयोगेन प्राणिनाम लाभः जायते। एक दूसरे का सहयोग करने से प्राणियों का लाभ होता है। आम, हाँ। अगला है मंजूषातः समुचितम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। पेटिका से उचित पद लेकर रिक्त स्थान भरो। पहले हम इनके अर्थ जान लेते हैं। स्थित प्रज्ञ, स्थिर बुद्धि वाला, यथा समयम, समय के अनुसार, मेध्या मेध्य भक्षक, उचित अनुचित खाने वाला, अहि भुक, सांप खाने वाला, आत्मश्लाघाहीन है, अपनी प्रशंसा से रहित, पिकह कोयल। पहला है काकः मेध्य मेध्य भक्षक, कौवा उचित अनुचित खाने वाला होता है। अगला है पिकः परभृत अपि कथ्यते। कोयल दूसरों पर आश्रित रहने वाली पक्षी भी कही जाती है। अगला है बकः अविचलः स्थित प्रज्ञ इव तिष्ठति। बगुला अविचल और स्थिर बुद्धि वाले व्यक्ति की तरह बैठता है। मयूर अहि भुक इति नामना अपि कथ्यते। मोर को सांप खाने वाला इस नाम से भी जाना जाता है। उल्लुक पद आत्मश्लाघाहीन पद निर्लिप्त च आसीत। उल्लू अपनी प्रशंसा से रहित और पद की इच्छा से रहित था। अगला, सर्वेषामेव महत्वम विद्यते यथा समयम। समय के अनुसार सबका अपना अपना महत्व होता है। अगला है वाच्य परिवर्तनम कृत्वा लिखत। वाच्य परिवर्तन करके लिखो। पहले उदाहरण है क्रुद्ध सिंह इतस्ततः धावती गर्जती च। क्रोधित शेर इधर उधर दौड़ता और गरजता है। वाच्य परिवर्तन करने के बाद वाक्य बनेगा क्रुद्धेन सिंहेन इतस्ततः धाव्यते गर्जते च। क्रोधित शेर के द्वारा इधर उधर दौड़ा जाता है और गरजा जाता है। अगला, त्वया सत्यम कथितम। तुम्हारे द्वारा सत्य कहा गया।
त्वं सत्यम अकथय, तुमने सत्य कहा। अगला है सिंहम सर्वजंतून पृच्छति, शेर सभी जंतुओं को पूछता है। सिंहेन सर्वे जंतवः पृच्छन्ते, शेर के द्वारा सभी जंतु पूछे जाते हैं। अगला है काकः पिकस्य संततिं पालयति, कौवा कोयल की संतान को पालता है। काकेन पिकस्य संतति ही पाल्यते, कौवे के द्वारा कोयल की संतान पाली जाती है। अगला मयूरः विधात्रा एव पक्षीराजः वनराजः वा कृतः, मोर विधाता के द्वारा ही पक्षीराज और वनराज बनाया गया। मयूरम विधाता एव पक्षीराजः वनराजः वा कृतवान, मोर को विधाता ने ही पक्षीराज और वनराज बनाया। अगला है सर्वै खगै को अपि खगः एव वनराजः कर्तुमिष्यते स्म, सभी पक्षियों के द्वारा किसी पक्षी को ही वनराज बनाए जाने की इच्छा की जा रही थी। सर्वे खगा कमपि खगः एव वनराजः कर्तुमिच्छन्ति स्म, सभी पक्षी किसी पक्षी को ही वनराज बनाना चाहते थे। अगला है सर्वे मिलित्वा प्रकृति सौंदर्याय प्रयत्नं कुर्वन्तु, सभी मिलकर प्रकृति के सौंदर्य के लिए प्रयत्न करें। सर्वै मिलित्वा प्रकृति सौंदर्याय प्रयत्नः क्रियताम, सभी के द्वारा मिलकर प्रकृति के सौंदर्य के लिए प्रयत्न किए जाने चाहिए। अगला है समास विग्रहम समस्त पदम वा लिखत, समास का विग्रह या समस्त पद लिखो। पहला है तुच्छ जीवई, तुच्छ जीवों के द्वारा, विग्रह बनेगा तुच्छ ही जीवही। वृक्षोपरि, वृक्ष के ऊपर, विग्रह वृक्षस्य उपरि। पक्षी नाम सम्राट, पक्षियों का सम्राट, समस्त पद पक्षी सम्राट। स्थिता प्रज्ञा यस्य स, जिसकी बुद्धि स्थिर है, समस्त पद स्थित प्रज्ञ है। अपूर्वम, जो पहले नहीं हुआ, विग्रह न पूर्वम। अगला है व्याघ्र चित्रका, बाघ और चीता, विग्रह व्याघ्र च चित्रक च। प्यारे बच्चों, इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य कर लें। धन्यवाद, आप सबका कल्याण हो।